हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब channel पर। और आज हम बात करने वाले कि आप कैसे अपने एक मोबाइल में 2 jio की सिम यूज़ कर सकते हो, वो भी आपके फ़ोन को कोई भी रूट करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, लेकिन वो बहुत सारे मोबाइल में काम नहीं कर रही है वो ट्रिक, इसलिए मैंने ये दूसरा वीडियो बनाया है। इसमें कोई भी आपका मोबाइल फ़ोन हो उस पर वो ट्रिक 101% काम करेगी, मैं आपको गारंटी देता हूँ। सिर्फ आपको मैं जैसे स्टेप बताता हूँ वैसे फॉलो कर लेना है, उसके बाद आप एक मोबाइल में 2 jio की सिम एक साथ यूज़ कर पाओगे। तो चलिए बिना कुछ देर के वीडियो को शुरुआत करते हैं, मगर उसके पहले आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ subscribe कर लेना, क्योंकि ये ट्रिक मैंने बहुत रिसर्च करके एक ट्रिक लाई है जिसमें मुझे ये रिसर्च करने में करीब 2 हफ्ते लगे थे। मैंने बहुत सारे फ़ोन में ये ट्रिक काम करते समय देखा है जिसमें वो काम करती है, मैंने खुद नहीं देखा है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो प्लीज़ एक लाइक कर लेना और चैनल को subscribe कर लेना। तो चलिए बिना कुछ देर के वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले आपको कैसा स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको आना है अपने फ़ोन में, और फ़ोन में आने के बाद आपको जाना है अपने सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको फ़ोन अबाउट दिख जाएगा इस तरीके का ऑप्शन, उस पर आपको जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक कर लेना है आपका फ़ोन यहाँ पे अपडेट को आया है या नहीं। आप जैसे ही इस पर टैप कर लेते हो तो आप देख सकते हो चेकिंग कर रहा है, तो ये फ़ोन अपडेट पर आया है और आपको यहाँ पे अपडेट डाउनलोड करना है अपने फ़ोन का। ये आपको सबसे पहले काम कर लेना है। आपका कोई भी मोबाइल हो, ये ट्रिक काम करने के लिए आपको ये करना जरूरी है, जिसमें कि मैंने पिछले वीडियो में ये बताया नहीं था, जिससे कि वो ट्रिक काम नहीं कर रही है। तो अब मैं आपको आगे की प्रोसेस बताता हूँ क्या।
तो उसके बाद आपको क्या करना है, आप जो वीडियो देख रहे हो उस टाइटल पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल के आ जाएगा कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको एक नीली कलर की लिंक दिख जाएगी, जो कि मैंने एक ऐप की लिंक दी है, उस लिंक पर आपको टैप करना है। उसके बाद आपको वो लिंक डायरेक्टली प्ले स्टोर पर लेकर जाएगी और जो ऐप आपको बताती है वो ऐप आपको डाउनलोड करना है। जैसे कि वो ऐप मैंने डाउनलोड किया है, आप जैसे उस ऐप को डाउनलोड करते हो तो जल्दी से ओपन करना है। उसके बाद मैं आपको आगे की प्रोसेस बता देता हूँ। तो आप देख सकते हो ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से दिख जाएगा। वही ऐप आपको इंस्टॉल करना है जिसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो आप देख सकते हो ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको वही ऐप इंस्टॉल करना है जिसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाते हैं, पहला वाला और दूसरा वाला, जो कि ये फर्स्ट सिम है और वही सेकंड सिम है। तो फर्स्ट सिम आपको ओपन कर लेना है, जो कि आपका नेट चालू होगा तो कोई भी ऐड आ सकती है, उस ऐड को आपको हटा देना है। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, आपकी जो भी आपकी सिम की डिटेल यहाँ पे सारी की सारी शो कर देगी। तो आपको यहाँ पे जो ऑप्शन है उस पर आपको टैप करना है। उसके बाद आपको नीचे नीचे कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, आपको ध्यान से देखना है स्क्रीन पर, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे वो ऑप्शन आ जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना है। और भी आगे सेटिंग है, आपको वीडियो स्किप नहीं करना। तो आपको सिंपल सा बैक आना है। बैक आने के बाद फिर से यहाँ पे जो दूसरा सिम है उस पर आपको टैप करना है। इस ऐड को आपको क्लोज करना है, इस पर आपको कुछ नहीं करना, इस ऐड को क्लोज करना है। जैसे ही दूसरे सिम पर आप टैप करते हो तो कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाता है। तो आपको यहाँ पे फ़ोन इंफॉर्मेशन 2 इस पर आपको क्लिक करना है, फर्स्ट वाले पर नहीं। तो आप जैसे उस पर टैप कर ले तो फिर से यहाँ पे वही सेटिंग कर लेनी है। जैसे हम इस पर क्लिक कर लेते हो तो नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे इस पर टैप कर लेना है। ये दोनों सेटिंग करने के बाद मैं आपको एक और सेटिंग बताता हूँ, वो करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा।
आपको सिंपल सा बैक आना है और बैक आने के बाद यहाँ पे दोनों सिमों की इंफॉर्मेशन आपको दिख जाएगी। तो फिर से फर्स्ट वाला आपको ओपन करना है, उसके बाद उसका नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे ऑफ होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑफ है, ये ऑन कर देना है इस तरीके से, जैसे कि ए फोर जी होल्ड चालू हो गया। उसके बाद आपको फिर से यहाँ से बैक आना है और बैक आने के बाद आपको फिर से डुअल सिम में जाना है, उसके बाद नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये भी आपका ऑफ होगा, ये आपको ऑन कर देना है। ये सारी सेटिंग करते समय आपका एरोप्लेन मोड चालू होना चाहिए इस तरीके से। आप देख सकते हैं मेरा एरोप्लेन मोड चालू है। जैसे आप एरोप्लेन मोड चालू करते हो तो ये सारी सेटिंग कर लेनी है, उसके बाद आपको एरोप्लेन मोड हटा देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सेटिंग ऑन कर देनी है और फर्स्ट वाले की भी यही सेटिंग ऑन कर देनी है, आपको कोई भी गलती नहीं करनी। तो इस तरीके से आपको सारी सेटिंग करनी है, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। अब आपके दोनों के दोनों सिम चालू हो जाएंगे एक ही साथ एक ही मोबाइल में, वो भी जियो की सिम, वो भी फोर जी के होल्ड नाम से चालू हो जाएंगे। मैंने खुद ने ट्राई किया है, उसके बाद ही आपको रिसर्च करके आपको बता रहा हूँ। इसलिए इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, चैनल को पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए, इससे रिलेटेड आपको और भी कोई प्रॉब्लम आती है, मैंने बहुत दो तीन मोबाइल में ये ट्राई किया है, इसलिए हर मोबाइल को ये सपोर्ट करता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। मैं आपको ऐसे ही नहीं बता रहा हूँ, दो तीन मोबाइल पर ट्राई किया है उसके बाद ही आपको बता रहा हूँ। तो ये ट्रिक काम करती है। इससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, उसका रिप्लाई आपको जरूर मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।